तो डियर स्टूडेंट, ये है BA third semester political science यानी राजनीति शास्त्र का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर। जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में आने वाले दिनों में स्टूडेंट की परीक्षा है पॉलिटिकल साइंस राजनीति शास्त्र की, उनको ये कंप्लीट वीडियो ज़रूर से ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि आपको पता चलेगा कि BA 3rdsemester के जो पॉलिटिकल साइंस का पेपर होता है किस प्रकार का आता है, और उसमें कुछ क्वेश्चन ऐसे भी हैं वो मैं आपको बताऊंगा जो परीक्षा में हमेशा रिपीट होते हैं, उनकी जानकारी आपको मिलेगी। 2021 में भी आए, 22 में भी आए, 23 में भी आए, ठीक है, आने वाले दिनों 24, 25, 26 आने वाले दिनों में हमेशा आते ही रहेंगे। कुछ कॉमन क्वेश्चन होते हैं, उनके बारे में जानकारी मिलेगी, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। प्रूफ के तौर पे देख लीजिए, जब भी आप पेपर देने जाएंगे पॉलिटिकल साइंस का, जब भी होगा तो आपको पहला पेज कुछ इसी प्रकार का देखने को मिलेगा। यहाँ पर लिखा रहेगा कि BA 2nd year semester आपका थर्ड है, सब्जेक्ट पॉलिटिकल साइंस है, प्रश्न पत्र का नाम यानी क्वेश्चन पेपर का नाम है पॉलिटिकल प्रोसेस इन इंडिया, मतलब कि भारत में राजनीति प्रक्रिया कैसी है, ठीक है। समय 2 घंटे का मिलता ही, 75 का पूर्णांक होता है, ऐसे ही लिखा रहेगा आपकी परीक्षा में, ऐसे ही पेपर होगा, ठीक है। और सबसे पहले आपको खंड आ देखने को मिलेगा, जहां पर अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन मिलेंगे, और अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन, अ, का उत्तर आपको पहले देना पड़ेगा। और उत्तर देने से पहले यहाँ पर कुछ दिशा निर्देश दी जाती है, इनको ज़रूर पढ़ लेना है, क्योंकि यहाँ पर यही बतलाया जाता है कि कितने क्वेश्चन करना है और उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, उसके लिए कितने नंबर दिए जाएंगे। तो आपसे, आपको इसी हिसाब से हर एक प्रश्न का उत्तर देना है जिस हिसाब से बोलेगा, क्योंकि 50 शब्दों में बोल रहा तो 50 ही शब्दों में लिखिए, 200 शब्दों में या फिर 150 शब्दों में लिखने का प्रयास मत करिए, वरना लास्ट में टाइम की शॉर्टेज हो जाएगी, आपको टाइम नहीं बचेगा, ठीक है। तो पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का तिलक उत्तरे का कि लोकतंत्र से आप क्या समझते हैं। लोक आप लोग जानते हैं, तंत्र ये भी जानते हैं, ठीक है। तो लोकतंत्र से संबंधित कई सारे प्रश्न आ सकते हैं, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ। ऐसा क्वेश्चन हो सकता है कि लोकतंत्र का अर्थ बताइए, ऐसा क्वेश्चन हो सकता है। दूसरा हो सकता है लोकतंत्र की परिभाषा बताइए, ठीक है। तीसरा हो सकता है लोकतंत्र से आप क्या समझते हैं, जैसा कि यहाँ पर पूछा गया। तो लोकतंत्र से संबंधित 3 से 4 तरीके के प्रश्न, विभिन्न प्रकार के प्रश्न पूछे जाएंगे। मतलब एक ही है, बस टाइप जो है क्वेश्चन पूछने का वो तरीका अलग है बस, ठीक है। तो लोकतंत्र के बारे में समझ लेते हैं सिंपल शब्दों में। तो लोकतंत्र जो है वो एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें लोगों को, आ, मतलब किसी चीज़ को, आ, ध्यान रखना है। इसे सुन लीजिए, लोकतंत्र एक ऐसी व्यवस्था है जो लोगों को यह चुनने की अनुमति देता है कि उनके देश पर किस प्रकार का शासन किया जाए और किस प्रकार के निर्णय लिया जाए, ठीक है। लोकतंत्र का मतलब यही होता है कि आप स्वयं से, भाई हम आम जनता जिसको सिलेक्ट करेंगे, जिस भी गवर्नमेंट को, जिस भी पार्टी को, ठीक है, वही जीतेगी, और वो आप जिस हिसाब से डिमांड करेंगे उसी हिसाब से वो उस पर शासन करेगा और वो उसी हिसाब से निर्णय भी लेगा, ठीक है, अगर हम लोग चाहते हैं तो। तो लोकतंत्र का मतलब यही होता है कि लोकतंत्र एक व्यवस्था है, एक प्रक्रिया है, ठीक है, ठीक है, जिसमें आपको यह आपके पास पावर होती है, लोगों को किसी पार्टी को चुनने की अनुमति होती है और आप के देश पर किस प्रकार का शासन किया जाए और किस प्रकार के निर्णय लिया जाए, ठीक है, ये लोकतंत्र डिसाइड करता है, ठीक है। यानी कि जनता का शासन, लोकतंत्र का मतलब होता है जनता का साधन, शासन, मतलब कि आम जनता का। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे। बाकी इसमें आप डीपली और भी अलग तरीके से इसकी परिभाषा लिख सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इससे जुड़े करीब करीब तीन, दो तीन प्रश्न आएंगे ही आएंगे और लोकतंत्र से ही संबंधित आपके जो करीब करीब मैं आपको बताऊं तो 10 से 12 नंबर पक्के हो जाते हैं अगर आप इसके बारे में अच्छे से तैयार करके जाते हैं तो, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न आप लोगों के समक्ष प्रस्तुत है कि सामाजिक और आर्थिक न्याय क्या है। मतलब कि सामाजिक तौर पे बहुत सारे न्याय किए जाते हैं, मतलब समाज में बहुत सारे अन्याय होते हैं, शोषण होते हैं, समाज में बहुत सारी समस्याएं आती हैं। साथ साथ में आर्थिक जो चीज़ें होती हैं, रुपये चीज़ें, रुपये पैसे वाली, फाइनेंस वाली चीज़ें, उसमें भी बहुत सारी समस्याएं आती हैं। तो उस चीज़ का न्याय कैसे किया जाता है, ठीक है, और उस, उस सब चीज़ों के न्याय के लिए क्या गलत है, क्या सही है, और राजनीति में ही यानी कि सरकार ने ही उसके लिए अलग-अलग कानून बनाए हैं, अलग-अलग व्यवस्थाएं बनाई हैं, जहां पर आपको सही गलत का निर्णय यानी कि डिसीजन क्या होगा क्या नहीं होगा इसका पता चलता है। तो सामाजिक और आर्थिक न्याय के बारे में आपको लिखना है, जो कि एक महत्वपूर्ण टॉपिक है, नोट कर लीजिए, हमेशा फंसता है। आज की इस वीडियो से सिर्फ हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सिलेक्ट कराने वाले हैं जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, जो बार-बार रिपीट हो रहे हैं, और इन सभी का उत्तर जो आपको तैयार करना है खुद ही। मैं आपको बता दूंगा उत्तर इन सभी का कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, लेकिन सबसे पहले आप प्रश्न के बारे में जान लीजिए कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण है, क्योंकि प्रश्न जो है वो पॉलिटिकल साइंस में ही हर सब्जेक्ट में 200-300 क्वेश्चन है, चाहे फ्रीज उठा के लीजिए, चाहे बुक उठा के देख लीजिए, चाहे क्वेश्चन बैंक उठा के लीजिए, तो आप क्या डेढ़ से दो सौ क्वेश्चन तैयार कर पाएंगे? बिल्कुल नहीं तैयार कर पाएंगे। लेकिन मैं आप लोगों को सारे क्वेश्चन को फिल्टर करके, पूरे मॉडल पेपर को एनालिसिस करके मैं आपको वो जानकारी देता हूँ कि कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो बार-बार रिपीट होते हैं, अगर आप उन्हीं को तैयार कर लेंगे तो आप अच्छे खासे नंबर ला सकते हैं। दूसरा प्रश्न, मतलब कि अगला प्रश्न है कि राजनीतिक दलों के कार्य बताइए। भारत में या फिर अन्य भी देश में बहुत सारी अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी हैं, ठीक है, अलग-अलग राजनीतिक दल हैं, जैसे कि भारत में ही भाजपा है, ठीक है, मोदी सरकार है, सपा है, ठीक है, कांग्रेस है और बसपा है, ठीक है, आम आदमी है, इसी तरह बहुत सारी अदर पार्टियां हैं। तो उन पार्टियों के कार्य क्या होते हैं ये आपको लिखना है, जो कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, नोट कर लीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक दलीय राजनीति व्यवस्था के गुण और दोषों का वर्णन कीजिए। देखिए, एक दलीय, द्विदलीय, बहुदलीय, नोट करिए, एक दलीय राजनीतिक व्यवस्था और यहीं पर हो सकता है द्विदलीय राजनीतिक व्यवस्था, यहीं पर क्वेश्चन हो सकता है कि बहुदलीय राजनीतिक व्यवस्था के गुण बताइए, दोष बताइए, इनके बारे में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जो कि कॉमन क्वेश्चन है, हमेशा रिपीट होने वाला क्वेश्चन है। इस बार भी पूछा गया था, देखिए प्रीवियस ईयर में भी, और आपकी जो परीक्षा है आने वाले दिनों में उसमें भी ये क्वेश्चन आएगा ही आएगा, क्योंकि ये रामबाण क्वेश्चन है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, हमेशा रिपीट होने वाला क्वेश्चन है। ठीक है, नोट कर लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ग और जाति के बीच डिफरेंस बताइए। वर्ग और जाति, ठीक है, हैं दोनों एक ही थाली के चट्टे बट्टे, आप ऐसा कह सकते हैं, लेकिन दोनों में डिफरेंस है। महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है कि वर्ग क्या है बताइए, ऐसा भी क्वेश्चन आ सकता है कि जाति क्या है। ठीक है, तो दोनों की परिभाषा और साथ साथ में दोनों में डिफरेंस तैयार कर लेना, हमेशा रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, आप तक छूटा ही नहीं तो आपकी भी परीक्षा में आएगा ही आएगा। नोट करिए, हंड्रेड परसेंट नोट करिए। ठीक है, चलिए, शायद ही आपको ऐसे ही कोई वीडियो बना के आपको जानकारी दे, मॉडल पेपर प्रस्तुत करे और आपको बताए कि इनमें से कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, कौन-कौन से आएंगे। ये जानकारी सिर्फ आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती है, success2u के माध्यम से। अगला प्रश्न है कि धर्म क्या है। धर्म, धर्म एक बहुत बड़ा टॉपिक है और धर्म जैसे कि हिंदू धर्म हो गया, मुस्लिम धर्म हो गया, सिख धर्म हो गया, ईसाई धर्म हो गया, ठीक है, तो अलग-अलग जो धर्म है, ठीक है, और उन अलग-अलग धर्म के अलग-अलग रूल्स हैं, अलग-अलग नियम हैं, अलग-अलग अपने धर्म के पालन करने का तरीका है। तो आपको जब ये क्वेश्चन डिटेल में पूछा जाएगा तब आपको इसके बारे में लिखना है कि धर्म के जितने भी प्रकार होते हैं, जितने भी डिवाइड किए गए हैं। लेकिन यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन पूछा गया कि धर्म क्या है, तो धर्म के बारे में आपको लिखना है और ये क्वेश्चन हमेशा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट फंसेगा। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन और इस तरह की जानकारी हर कोई नहीं देता आपको। ठीक है, हम आपको बता रहे हैं क्वेश्चन फंसेगा, नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न है कि क्षेत्रवाद के कारण, क्षेत्रवाद के कारण क्या है, क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन कि दल बदल विरोधी कानून। दल बदल विरोधी कानून का मतलब ये हो गया कि जैसे कि लोग पार्टी बदल देते हैं, कोई भाजपा में रहता तो सपा में चला जाता, सपा में रहता तो भाजपा में चला जाता, उसके बाद वो कांग्रेस में चला जाता है। इसी तरह वो दल बदल, दल बदल की राजनीति होती है। ठीक है, इससे भी जुड़ा क्वेश्चन आएगा कि दल बदल की राजनीति के बारे में बताइए। तो जब लोग दल बदल मतलब कि पार्टी बदलते हैं तो उसके लिए भी कुछ कानून से बनाए गए हैं, उसके बारे में आपको लिखना है, जो कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, नोट कर लीजिए।
अगला है कि राष्ट्रपति शासन का क्या अर्थ है, यानी कि जो राष्ट्रपति शासन करता है, या फिर आप लोग सिंपल कह भाषा में कह सकते हैं कि राज करता है, तो उसका क्या मतलब है, राष्ट्रपति का जो शासन है उसके बारे में लिखना है, ठीक है। उसके शासनकाल के बारे में क्वेश्चन हो सकता है, राष्ट्रपति की नियुक्ति कैसे होती है, ठीक है, राष्ट्रपति के पावर्स क्या-क्या हैं, इस तरह के भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं। नोट कर लीजिए क्वेश्चन, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। अगला भी क्वेश्चन कई बार परीक्षा में रिपीटेड है, संघवाद क्या है और तीन देशों के नाम बताइए जहां पर संघवाद का अस्तित्व है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार रिपीटेड है, तो नोट कर लीजिए इसको भी, ठीक है, नोट करिए। उसके बाद अब यहाँ पर अति लघुत्तरीय वाले क्वेश्चन समाप्त होते हैं। अब आ जाएंगे हम खंड बा की ओर, जहाँ पर आपको लघु उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है। और इसमें भी सेम टू सेम पूरी दिशा निर्देश दी गई है कि भैया कितने क्वेश्चन करना है और उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, ये आपको पढ़ लेना है, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़ना है, ठीक है। तो पहला प्रश्न है लघु उत्तरीय का कि राजनीतिक अधिकार लोकतंत्र का सर्वाधिक जीवंत भाग है, व्याख्या कीजिए। तो ये भी क्वेश्चन हमेशा तो रिपीट नहीं होता है, तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है, चलिए इग्नोर कर दीजिएगा, बाकी समय ज़्यादा है तो तैयार कर सकते हैं इसका उत्तर। अगला कि संवित सरकार से आप क्या समझते हैं, भी क्वेश्चन हमेशा रिपीट नहीं होता, बहुत कम आता है, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। हमारा उद्देश्य ये है कि जो क्वेश्चन परीक्षा में बार बार रिपीट हो रहे हैं उनकी हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आपको जानकारी दे देना कि हाँ ये हमेशा पूछे जाते हैं, इनको जरूर से जरूर तैयार करके जाइएगा, इनको मत छोड़िएगा, ठीक है। और कुछ क्वेश्चन होते हैं जो कभी कदार आते हैं, हमेशा रिपीट नहीं होते, उनके बारे में हम आपको बता देते हैं कि अगर आपके पास ज़्यादा समय है तो विशेष करके उनका उत्तर तैयार करें। अगर ज़्यादा समय नहीं है, जैसे कि परीक्षाओं को मान लीजिए कि हफ्ते ही है, दस दिन है, तो मत तैयार करिए। मान लीजिए कि पंद्रह दिन से ऊपर है, एक महीने हो सकता, डेढ़ महीने हो सकता, दो महीने हो सकता, तब उन, उन प्रश्नों का उत्तर जरूर तैयार करें जो कम आते हैं या फिर कभी-कभी आते हैं। ओके, उसके बाद एक और क्वेश्चन यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण है कि राष्ट्रीय और क्षेत्रीय राजनीतिक दलों के कार्यों के बीच अंतर बताइए। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। राष्ट्रीय राजनीति के बारे में बताइए, क्षेत्रीय राजनीति के बारे में बताइए, और दोनों में डिफरेंस, दोनों के कार्य, ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं जो कि एक रामबाण क्वेश्चन है, नोट कर लीजिए, ठीक है। इन सभी का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, उसकी जानकारी भी हम आपको दे देंगे। उसके बाद अगला प्रश्न है आप लोगों के समझते कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन के प्रमुख बिंदुओं पर प्रकाश डालिए। देखिए हमारे देश का जो संविधान है उसमें समय समय पर बहुत सारे संशोधन किए गए हैं, ठीक है। तो वहीं पर एक संशोधन जो बहुत ही पॉपुलर हुआ जिसका नाम है तिहत्तरवां संविधान, ठीक है। तिहत्तरवें बार जब संविधान में संशोधन किया गया तो उसमें क्या संशोधन किया गया है और उसमें क्या नया डाला गया है, उन प्रमुख बिंदुओं पे आपको लिखना है, जो कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है, नोट कर लीजिए। अगला कि मतदान व्यवहार को प्रभावित करने वाले कारक बताइए। मतलब जब वोटिंग होती है, इलेक्शन होता है, तो लोग जब मतदान लोग करते हैं, मतलब अपना वोट डालते हैं, तो उनको बहुत सारी समस्याएं आती हैं। समस्याएं ये आती हैं कि कभी-कभी तो बहुत सारी जब पार्टियाँ रहती हैं तो उनमें कन्फ्यूजन होती है कि किसको वोट दें किसको ना दें। कभी कोई कहता है कि हमको दो, कभी कहता है कि हमको दो, ये सरकार अच्छी बनेगी तो ये सुविधाएँ देगी, ऐसा है। तो वहाँ पर मतदान व्यवहार को प्रभावित करने वाले बहुत सारे कारक हैं, उनके बारे में लिखना है, जो कि एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन साबित हो सकता है, हमेशा रिपीट नहीं होता। मतदान और निर्वाचन आयोग, इनसे संबंधित एक दो प्रश्न पूछे जाएंगे, ठीक है। निर्वाचन आयोग या फिर मतदान से संबंधित क्वेश्चन आता है, नोट कर लीजिए, ठीक है। सेम टू सेम क्वेश्चन आने की गारंटी नहीं है, लेकिन मतदान और निर्वाचन आयोग जो कि इलेक्शन कराता है उससे संबंधित क्वेश्चन आएंगे। अगला प्रश्न है कि भारत की सकारात्मक कार्यवाही नीतियाँ क्या हैं। क्वेश्चन हमेशा तो नहीं आता है, लेकिन आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, मेरी रिकॉर्डिंग इग्नोर कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जातियों के राजनीतिकरण से आप क्या समझते हैं। तो जाति को लेकर क्वेश्चन आएगा, तो जाति के नाम पर बहुत सारी राजनीति होती है, उससे संबंधित ही क्वेश्चन है। क्योंकि लोग कहते हैं कि मैं हम इस जात के हैं तो आप इस जात का सपोर्ट करिए, मुस्लिम वर्ग के लोग हैं तो मुस्लिम वर्ग को सपोर्ट करिए, हिंदू वर्ग के लोग हैं तो हिंदू वर्ग के लोगों को सपोर्ट करिए, आप यादव जात के लोग हैं तो यादव लोग को सपोर्ट करिए, अगर आप लोग सिंह जात के हैं तो सिंह क्षत्रिय हैं तो क्षत्रिय लोगों को सपोर्ट करिए, ऐसे और ब्राह्मण जात के तो ब्राह्मण लोगों को सपोर्ट करिए। ऐसे जाति के नाम पर जो राजनीति होती है उसके बारे में आपको लिखना है, जो कि एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि राष्ट्र निर्माण की चुनौतियों की व्याख्या कीजिए। एक परफेक्ट राज्य या फिर एक परफेक्ट देश के निर्माण के लिए बहुत सारी समस्याएं आती हैं, ठीक है। हर इंसान का जो मत है, हर इंसान के जो सोचने का तरीका वो अलग-अलग है, ठीक है। तो इसलिए राष्ट्र के निर्माण में बहुत सारी चुनौतियां हैं, उनके बारे में लिखना है कि कौन-कौन सी चुनौतियां हैं। एक क्वेश्चन हमेशा तो रिपीट नहीं होता, लेकिन इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। उसके बाद आ जाएंगे हम खंडसा की ओर। यहाँ पर आपको दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। इसमें भी सेम टू सेम पूरी दिशा निर्देश दी गई, कितने क्वेश्चन करना, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, नोट कर लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, फिर क्वेश्चन की ओर बढ़िएगा। पहला प्रश्न है दीर्घ उत्तरीय का कि भारत एक अर्ध संघात्मक राज्य स्पष्ट कीजिए। मतलब कि ये प्रश्न सत्तर प्रतिशत इंपॉर्टेंट, सत्तर मतलब कि ज़्यादातर परीक्षाओं में फंसा है, एक दो परीक्षाएं ऐसी भी हुई जिसमें नहीं आया, तो आप इसको पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। ये वाला क्वेश्चन हमेशा रिपीट हुआ है मेरे जानकारी के अनुसार, जहाँ तक मैंने मॉडल पेपर देखे प्रीवियस ईयर के, उसमें सभी में क्वेश्चन पूछा गया था कि भारत में हुए चुनाव सुधारों के प्रयासों का वर्णन कीजिए। मतलब कि दिन प्रतिदिन जो सुविधाएं बढ़ती हैं, टेक्नोलॉजी बढ़ती हैं, तो चुनाव में भी बहुत सारे सुधार किए जाने चाहिए और सुधार समय समय पर होते हैं, लेकिन अभी इसमें सुधार बाकी है। सारे सुधार हैं जो सारे सुधार हैं जो बाकी हैं और समय समय पर किए भी जाते हैं, ठीक है। तो उनके बारे में लिखना है कि सुधार जो किए जाते हैं, उनको जो सुधार के प्रयास किए जाते हैं उनके बारे में लिखना है कि भारत में हुए चुनाव सुधारों के बारे में वर्णन करना है, ठीक है। सुधार जो हुए उनके प्रयास बहुत सारे किए गए, उनके बारे में लिखना है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। उसके बाद दबाव समूह, और राजनीतिक दलों को प्रभावित कीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है भी। और अगला धर्म पंथ निरपेक्षता, अभी तक क्वेश्चन आपने देखा होगा प्रीवियस ईयरों में ज़्यादातर धर्म निरपेक्षता आता था, लेकिन पिछले साल फिर पंथ निरपेक्षता भी आने लगा। तो धर्म निरपेक्षता और पंथ निरपेक्षता दोनों के बारे में अगर आप तैयार कर लेंगे तो एक नंबर, एक मतलब एक क्वेश्चन फंस जाएगा। और ये पंथ निरपेक्षता और धर्म निरपेक्षता में से तो आपके करीब करीब पाँच से आठ नंबर पक्के हो जाएंगे, तो नोट कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसी तरह के प्रश्न आपकी परीक्षा में पूछे जाएंगे। और अगर आपके पास समय है तो इस मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर जितने भी क्वेश्चन देंगे इनका उत्तर तैयार कर सकते हैं। इन सभी का उत्तर अभी के लिए आपको इंटरनेट पे मिल जाएगा, गूगल पे सर्च करके पढ़ लीजिएगा हर एक क्वेश्चन का उत्तर, ठीक है। जैसे कि डालेंगे कि राजनीतिक अधिकार लोकतंत्र का सर्वाधिक जीवंत भाग है, व्याख्या की, जैसा डालेंगे तो क्वेश्चन आ जाएगा। ये फिर क्वेश्चन डालेंगे कि संवित सरकार क्या है, तुरंत उत्तर आ जाएगा। तो इसी तरह के क्वेश्चन करके आप उत्तर तैयार कर सकते हैं। बाकी जल्दी हमारी क्वेश्चन आंसर वाली सीरीज आने वाली है जिसमें क्वेश्चन भी होंगे और उसका उत्तर भी होगा और पीडीएफ के तौर पे आपको नोट्स भी मिलेगी। टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं, लेकिन अभी इसको लिए थोड़ा टाइम है। और ये आपका अपना ही चैनल success2u, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।